नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने वाले हैं साइंस का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम क्या है, सब्सटेंसेस इन डेली यूज़। यहाँ पर हम उन सब्सटेंसेस की बात करने वाले हैं जिनका यूज़ हम लोग डेली बेसिस पे करते हैं। ओके, ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको यहाँ पे नई नई चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। आप यहाँ पे सब्सटेंसेस एंड ऑब्जेक्ट्स देखोगे कि सब्सटेंसेस क्या होते हैं, ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं। फिर आप यहाँ पे नेचुरल सब्सटेंसेस देखोगे और मैनमेड सब्सटेंसेस देखोगे, ठीक है। और भी बहुत कुछ है इस चैप्टर में। और आप देखोगे रबड़ के बारे में कि ये रबड़ कैसे बनता है, जो आप लोग मिटाने के लिए यूज़ करते हो ना इरेजर, तो ये आप देखोगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आप क्या देखोगे कि ये पेपर कैसे बनाए जाते हैं। फिर हम लोग ये देखेंगे कि ये जो थ्रेड्स होते हैं ये कैसे बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों की हम लोग बात करने वाले हैं इस पूरे चैप्टर के अंदर। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, सब्सटेंसेस एंड ऑब्जेक्ट्स की। सब्सटेंसेस क्या होते हैं एंड ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, क्या दोनों सेम होते हैं? तो नहीं, दोनों सेम नहीं होते हैं। तो सब्सटेंसेस क्या होते हैं, देखो जो सब्सटेंसेस होते हैं ना ये बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल से बने होते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है all substances are made up of very small particles. Okay, छोटे छोटे पार्टिकल्स यानी कि कणों से बने होते हैं ये substances. And objects are made up of substances, और ये जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं ये सब्सटेंसेस के बनाए जाते हैं। समझने की कोशिश करना, छोटे छोटे कणों से बने होते हैं सब्सटेंसेस एंड इन सब्सटेंसेस से बनाए जाते हैं ऑब्जेक्ट्स। ओके, क्लियर है इतना? Objects have a specific shape, their parts have a specific arrangement by which we identify them. देखो स्टूडेंट्स, अभी ये जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं इनका एक स्पेसिफिक शेप होता है, है ना। ये जो सभी ऑब्जेक्ट्स आप लोग देखते हो, लेट्स से फॉर एग्जांपल अभी मैं अगर बात करूँ समझिए टेबल की, ओके, तो टेबल आपके सामने पड़ा है, तो जब आप उसको देखेंगे तो आपको वो देखते ही समझ में आएगा कि ये टेबल है। स्टूल है तो आप देखते समझ जाओगे ये स्टूल है। या फिर अगर आपके पास कोई चेयर है आपके सामने तो आप उसको देखते ही समझ जाओगे कि वो चेयर है। तो अभी हम लोग समझे कैसे? आपके सामने समझिए चेयर रखा है, टेबल रखा है और भी एक सामान रखा हुआ है, आपको बोला जाए कि बताओ चेयर कहाँ पे है, तो आप बता दोगे कि ये है चेयर। कैसे बताया आपने? आपने उसका शेप देखा है ना कि चेयर ऐसा होता है, तो ये अगर ऐसा है यानी ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, एक चेयर है। वैसे ही आप टेबल का भी बता सकते हो, है कि नहीं? तो ये जो सभी, ये जो इनके स्पेसिफिक शेप होते हैं, ठीक है, उनके जो अलग-अलग पार्ट्स का अरेंजमेंट होता है, उसी की हेल्प से हम उनको आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि ये जो सब्सटेंसेस हैं और ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये कौन से ऑब्जेक्ट हैं, कि चेयर है या फिर मेज है या फिर कपबोर्ड है। ये हम कब कब पहचान पाते हैं? उनके स्पेसिफिक शेप की वजह से ही हम उनको पहचान पाते हैं। दिस सब्सटेंसेस, यहाँ पे आगे देखो क्या दिया है कि we we use wood, plastic और steel To make a table, chair और कप बोर्ड। देखिए स्टूडेंट्स, हम लोग ये चेयर, कप बोर्ड और, और यहाँ पे क्या है, टेबल, ठीक है, इसको बनाने के लिए हम लोग किसका किसका यूज़ करते हैं, तो वुड, प्लास्टिक और स्टील का यूज़ करते हैं, है ना। नॉर्मली तो यही, जैसे अगर मैं टेबल की बात करूँ तो टेबल किसका बना होता है, वुड का बना होता है, है ना। आपने देखा होगा आपके स्कूल में होगा टेबल। और, और भी चेयर भी ना, चेयर देखो प्लास्टिक के भी रहते हैं और लकड़ी के भी होते हैं, पर प्लास्टिक के ज़्यादातर होते हैं मोस्ट ऑफ। ओके, तो ये चेयर बनाने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, प्लास्टिक का यूज़ करते हैं। फिर कपबोर्ड बनाने के लिए किसका यूज़ करते हैं, तो कपबोर्ड जो है वो लोहे का बनाया जाता है, है ना, स्टील का भी उसमें यूज़ किया जाता है। तो ये जो सभी सब्सटेंसेस हैं इनका यूज हम लोग, इनका यूज़ हम लोग किस लिए करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को बनाने के लिए इनका यूज़ हम करते हैं। Also these substances can be, These substances have the strength required to make the articles. Also, these substances can be given a desired shape. It means that we consider the properties of substances to use them for making things. अब इस, अ, एकदम ध्यान से सुनिए स्टूडेंट्स, अभी मैंने बोला कि इन सब्सटेंसेस का यूज़ हम लोग करते हैं ऑब्जेक्ट्स को बनाने के लिए, राइट। तो एक बात बताओ, क्या हम, अ, कपबोर्ड बनाने के लिए प्लास्टिक का यूज़ कर सकते हैं? यस। कभी आपने प्लास्टिक का अलमारी देखा है? प्लास्टिक की अलमारी नहीं। अलमारी जब हमको बनाना होता है तो हम किसका बनाते हैं? स्टील और उसमें, अ, लोहे का बनाते हैं ना। क्यों लोहे का बनाते हैं? क्योंकि जो आपका कपबोर्ड है वो मजबूत होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, है ना। अगर प्लास्टिक का बना दिया तब तो कोई भी तोड़ लेगा, फोड़ लेगा, है कि नहीं। तो ये हमने कैसे समझा? हमने प्लास्टिक की प्रॉपर्टीज़ को पूरा अच्छे से स्टडी किया, समझने की कोशिश की कि ये प्लास्टिक जो है ये हमको किस काम में आ सकता है, हम लोग इससे क्या बना सकते हैं। तो प्लास्टिक की प्रॉपर्टीज़ को जब हमने देखा तब हमको समझ में आया कि हम प्लास्टिक से चेयर बना सकते हैं, उससे कपबोर्ड नहीं बना सकते, है ना। तो यहाँ पे वही दिया गया है कि हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं उन सब्सटेंसेस की उनको स्टडी करते हैं, फिर बाद में हम डिसाइड करते हैं कि हमको उस सब्सटेंस से कौन सा ऑब्जेक्ट बनाना चाहिए। क्योंकि अगर मैं टेबल की भी बात करूँ तो टेबल तो लकड़ी का ही बनाना चाहिए। क्यों बनाना चाहिए? क्योंकि टेबल पे हम लोग भारी भारी सामान भी रखते हैं, है ना। अगर वो प्लास्टिक का रहा, वैसे प्लास्टिक के भी टेबल होते हैं लेकिन वो टेबल आप ज़्यादा भारी सामान रखने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हो, है ना। तो उसके लिए आपको लकड़ी का ही टेबल चाहिए होगा। तो हमने लकड़ी की प्रॉपर्टी को देखा कि लकड़ी जो है वो, वो एक ऐसा सब्सटेंस है, अगर हम इसके ऊपर भारी से भारी सामान रखते हैं तो भी इसको कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है, है ना। तो ये हमको कैसे पता चला? इसकी प्रॉपर्टीज को जब हमने जाना तब हमको पता चला, है ना। ऐसे ही हमने कोई भी सब्सटेंस लिया और कुछ भी ऑब्जेक्ट नहीं बना दिया, पहले सब कुछ सोचा और विचारा गया, उसके बाद कोई भी ऑब्जेक्ट उस सब्सटेंस से बनाया गया। ओके, तो सब्सटेंसेस एंड ऑब्जेक्ट्स आपको समझ आया।
ओके, अभी यहाँ पे देखिए आगे क्या दिया है कि the same substance और material can be use to make many objects. Yes, है ना, सेम सब्सटेंस या फिर सेम, अ, सेम मटेरियल का यूज़ हम लोग कई सारे सब्सटेंसेस बनाने के लिए कर सकते हैं, क-, कई सारे ऑब्जेक्ट्स बनाने के लिए कर सकते हैं। ओके, मतलब एक सब्सटेंस का यूज़ हम लोग कई सारे ऑब्जेक्ट्स बनाने के लिए कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉटन, अभी देखो जो रुई होता है उससे हम लोग बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, क्लॉथ बना सकते हैं, फिर फाइबर या फिर, अ, थ्रेड बना सकते हैं, साड़ीज, हैंकरचीफ और क्वेल्ट्स। क्वेल्ट्स मतलब क्या होता है, जैसे रजाई आपको पता होगा, है ना। उसके बाद मैट्रेसेस एंड पिलोज। मतलब देखो सब्सटेंस तो एक ही है, सब्सटेंस क्या है कॉटन, लेकिन इससे हम अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं, राइट। फिर यहाँ पे आयरन की बात की जा रही है, लोहे की। अभी देखो लोहे से क्या-क्या बनाया जा सकता है, तो लोहा का यूज़ आपने सबसे, अ, ज़्यादा अगर कहीं पे देखा होगा तो कहाँ पे देखा होगा, जैसे जहाँ पे कंस्ट्रक्शन का वर्क होता है वहाँ पे, अ, जो वो स्टील के बार्स यूज़ किए जाते हैं, छड़ जिसको हम कहते हैं, आपको पता होगा, अ, ये जो लोहे का बार यूज़ किया जाता है, जो हम लोग जब नींव ढालते हैं ना तो ऐसे करके जब लगाते हैं तो उधर वो छड़ को लगाया जाता है, वो जो बार्स होते हैं ना उनको लगाया जाता है। तो ये किसका बना, आयरन का बना। फिर यहाँ पे ग्रिडल्स की बात करेंगे। ग्रिडल्स यानी क्या, तावा, तावे पे रोटी फूलती है ना, तो वो तावा किसका होता है, लोहे का होता है, राइट। तो देखो हमने क्या किया, एक ही सब्सटेंस लिया लेकिन इससे अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स बना रहे हैं। जैसे कि वो बार्स हमने बनाए स्टील का, अ, ये कंस्ट्रक्शन में जो यूज़ होता है वो बार्स, उसके बाद ग्रिडल्स मतलब तावा, फिर ऑटोमोबाइल्स के पार्ट्स, उसके बाद electric poles and tables, cupboards. मतलब लोहे से देखो इतनी सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं, है ना। फिर यहाँ पे बात करेंगे हम किसकी, एल्यूमिनियम की। तो एल्यूमिनियम से क्या-क्या बनाया जा सकता है, तो किचन यूटेंसिल्स है ना, जो रसोई घर आपका होता है वहाँ पे जो बर्तन होते हैं वो, फिर इलेक्ट्रिकल केबल्स है ना, जो, अ, तार होते हैं इलेक्ट्रिकल जिसमें बिजली को सप्लाई किया जाता है, तो वो भी इससे बनाया जा सकता है। किससे, एल्यूमिनियम से। समझ आया इतना? ओके। फिर यहाँ पे क्या दिया है कि by studying the properties, okay, जो मैंने आप लोग को वही बताया था कि by studying the properties of substances we can select substances for our purpose, है ना। हमको जो भी पर्पस के लिए चाहिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, उसकी स्टडी करते हैं, अ, वो जो सब्सटेंसेस होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते हैं, फिर बाद में हम सेलेक्ट करते हैं कि हमको कौन सा सब्सटेंस यूज़ करना चाहिए for this particular object. Okay, clear है इतना। The substances in every day, everyday use are of two main kinds, natural and man-made substances. अभी ये जो सब्सटेंसेस हैं, अ, इनके दो, मतलब दो प्रकार हैं। First one is natural substances and the second one is man-made substances. तो ये natural and man-made substances होते क्या हैं, चलो मैं आप लोगों को आगे बताती हूँ, लेकिन थोड़ा सा अभी बेसिक बेसिक सा आप लोगों को इंट्रोडक्शन दे देती हूँ।
नेचुरल मतलब क्या होता है students? Natural means, natural means क्या होता है? वो सब्सटेंस जो हमको प्राकृतिक मतलब प्राकृतिक रूप से मिलते हैं, प्रकृति से मिलते हैं। ओके, तो जो सब्सटेंसेस हमको प्रकृति से मिलते हैं that that substances are natural substances, right. And man made substances means what? जो सब्सटेंसेस मैन मेड, मैन मेड मतलब क्या होता है? मैन ने जिसको बनाया, मैन के द्वारा बनाया गया, इट मीन्स मनुष्यों ने, मानव निर्मित जो पदार्थ है, जो सब्सटेंसेस है, उनको हम क्या कहते हैं? मैन मेड सब्सटेंसेस कहते हैं। अभी इनको हम पूरा डिटेल में जानेंगे क्योंकि नेचुरल सब्सटेंसेस में भी दो काइंड्स है और फिर उसमें भी दो काइंड्स है। चलो मैं आप लोग को बताती हूँ एक एक करके। सबसे पहले हम स्टडी करेंगे natural substances, right. So substances available in nature are called natural substances, यानी कि जो सब्सटेंसेस नेचर में अवेलेबल होते हैं, मतलब आपको उस पर कुछ प्रोसेस नहीं करना पड़ता, वो इजीली वो नेचर में अवेलेबल होते हैं, आपको जब ज़रूरत पड़े आप ले सकते हो, राइट। तो ऐसे जो सब्सटेंसेस होते हैं इनको हम क्या कहते हैं? नेचुरल सब्सटेंसेस कहते हैं। Let's say for example wood, it is an example of natural substance. Why? क्यों ऐसा? क्योंकि ये हमको नेचर से ही मिलता है, ये नेचर में ही रहता है, राइट। तो ये क्या हो गया? नेचुरल सब्सटेंस, राइट। फिर आगे देखो यहाँ पे क्या दिया है कि of this substances the substances of the first group are obtain from living things, substances obtain. अच्छा, अभी यहाँ पे हम किसकी बात करेंगे students? Biotic substance and abiotic substance. Biotic substance क्या होता है और एबायोटिक सब्सटेंस क्या होता है? तो देखो, substances obtain from living things, substances obtain from living things. Now what is living things? Living things means जैसे कि जो सजीव होते हैं, यानी जो जीव होते हैं जिनके अंदर जान होती है, ओके, ऐसे जो प्राणी हो, जो ऐसे थिंग्स होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? लिविंग थिंग्स। मतलब समझिए जो सांस ले सकते हैं, जिनको खाना चाहिए, पानी चाहिए, ये सभी क्या हो गए? लिविंग थिंग्स हो गए, राइट। तो substances which substances obtain from living things, यानी वो सब्सटेंसेस जो हमको लिविंग थिंग्स से मिलते हैं, ओके, तो ऐसे सब्सटेंसेस को हम क्या कहते हैं? बायोटिक सब्सटेंसेस। क्या कहते हैं? बायोटिक। जो हमको लिविंग थिंग्स से मिले वो बायोटिक, और तब एबायोटिक क्या होगा? तो एबायोटिक सब्सटेंसेस मतलब क्या हुआ? जो हमको लिविंग थिंग्स से नहीं मिलते हैं। सिंपल सी बात, लिविंग थिंग्स से मिले वो बायोटिक, और जो नॉन लिविंग थिंग्स से मिले वो एबायोटिक। फॉर एग्जाम्पल, अम, अगर मैं बात करूँ हवे की, ठीक है, हवा, या फिर रुको मिट्टी की बात करती हूँ, मिट्टी की, ठीक है। तो मिट्टी आपको कोई लिविंग थिंग ला करके देता है क्या? लिविंग थिंग से मिलता है? नहीं। कहाँ से मिलता है? वो तो नेचुरली अवेलेबल है ना, वो नॉन लिविंग थिंग से आपको मिल रहा है। इट मीन्स ये आपका क्या हो गया? एबायोटिक सब्सटेंस। क्लियर है आप लोगों को? एक बार फिर से बताती हूँ, नेचुरल सब्सटेंस तो आपको पता है, नेचुरल में जो अवेलेबल है वो सारे सब्सटेंसेस हो गए नेचुरल। ओके, बायोटिक मतलब जो लिविंग थिंग से ऑब्टेन होते हैं एंड एबायोटिक मतलब जो लिविंग थिंग से ऑब्टेन नहीं होते हैं। For example air, soil, water, है ना। अब सुनिएगा एकदम ध्यान से, ये जो बायोटिक सब्सटेंसेस है ना, अभी इनके भी दो प्रकार हैं। पहला है आपका एनिमल ओरिजिन और दूसरा है आपका प्लांट ओरिजिन। कैसे? बायोटिक मतलब क्या? जो सांस ले सकते हैं, जिनको खाना चाहिए, पानी चाहिए, तो उसमें एनिमल्स भी आ जाते हैं और प्लांट्स भी आ जाते हैं, राइट। तो इसका, इसका, इसको वर्गीकृत किया गया, यानी इसको डिवाइड किया गया है एक एनिमल ओरिजिन में और दूसरा प्लांट ओरिजिन में। तो एनिमल ओरिजिन मतलब क्या? देखो, जो सब्सटेंसेस आपको एनिमल से मिलते हैं वो हो गए एनिमल ओरिजिन, और प्लांट ओरिजिन मतलब क्या? जो सब्सटेंसेस आपको प्लांट से मिलते हैं वो हो गए प्लांट ओरिजिन। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर बात करूँ किसकी, तो लेदर की। ओके, लेदर मतलब क्या? चमड़ा, ठीक है। तो ये हमको कहाँ से मिलता है? ये हमको कोई प्लांट देता है? नहीं, ये तो हमको एनिमल से मिलता है। इट मीन्स ये क्या है आपका? एनिमल ओरिजिन, नेचुरल रिसोर्स। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ किसकी, वुल की, ऊन की। ऊन कहाँ से मिलता है बताओ? तो आपको पता है भेड़ों की जो वो होती है बाल, उससे क्या करते हैं, ऊन को बनाया जाता है, राइट। तो ये भी एक एग्जाम्पल है किसका, एनिमल ओरिजिन का। अभी यहाँ पे प्लांट ओरिजिन का भी कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो जूट और कॉटन, जूट और कॉटन ये ना हमको प्लांट से मिलते हैं, ये कोई एनिमल नहीं देता है। तो ये क्या हो गया एग्जाम्पल, किसके एग्जाम्पल हुए, प्लांट ओरिजिन के। ओके, तो इसको आप लोग एकदम ध्यान में रखना। पहले नेचुरल सब्सटेंस को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया, पहला बायोटिक और दूसरा एबायोटिक। फिर बायोटिक के भी दो काइंड्स हैं, प्लांट ओरिजिन और animal origin, right. Okay, next यहाँ पर हम क्या देखेंगे, man made substances. Now man made substances क्या होते हैं? तो देखिए स्टूडेंट्स, जो सब्सटेंसेस होते हैं ना, उनको क्या किया, जो नेचुरली अवेलेबल सब्सटेंसेस होते हैं उनके ऊपर जब प्रोसेस किया जाता है और उनकी हेल्प से जब नए सब्सटेंसेस का निर्माण किया जाता है, उनको प्रोड्यूस्ड किया जाता है, तो ऐसे सब्सटेंसेस को हम क्या कहते हैं, मैन मेड सब्सटेंसेस कहते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे वही दिया गया है कि new substances produced by new substances, नया substance produced by processing naturally available substances are called man-made substances. Okay, तो ये जो मैनमेड सब्सटेंसेस हैं ये मतलब कैसे बनाए गए, है ना, क्योंकि प्राकृतिक रूप से तो इतने सारे सब्सटेंसेस अवेलेबल है, सारी चीज़ें अवेलेबल है, फिर इंसानों ने क्यों अपने सब्सटेंसेस बनाए? तो देखिए बच्चों, जो मैन होता है उसका नेचर होता है, क्या नेचर होता है कि वो नई नई चीज़ों को, चीज़ों की खोज करता रहता है, वो कभी भी शांत नहीं बैठा, वो क्या करता है, नई नई चीज़ों की खोज करता रहता है और अपने जीवन को और अधिक सुखदायक बनाने की वो कोशिश करता रहता है और इसी कोशिश में वो नए नए सब्सटेंसेस का निर्माण करते जाता है। समझ में आया आप लोगों को? ओके, तो बस यहाँ पे वही दिया गया है। और बहुत सारे ऐसे मैनमेड सब्सटेंसेस हैं जिनका यूज़ बड़े पैमाने पे होता है। लेट्स से फॉर एग्जांपल, एग्जांपल में मैं क्या लूँ, तो बहुत सारे एग्जांपल्स हैं स्टूडेंट्स, ऐसा नहीं कि एक ही एग्जांपल है, आपको गूगल से बहुत सारी जानकारी मिल सकती है। मैंने बोला था ना ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है और जो आप डेली यूज़ करते हो सामान ना, उन मतलब उन्हीं सारी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे पढ़ना है। मतलब कुछ भी आप लोगों के लिए नया है ही नहीं, जो आप रोज़ घर में यूज़ करते हो वही सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं आपकी टेक्स्ट बुक में, है ना। तो ये चैप्टर आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा, बहुत बहुत ज़्यादा ईजी। चलो अभी नेक्स्ट यहाँ पे, ओके, अभी हम किसकी बात करने वाले हैं पता है आप लोगों को? छाते की। तो पहले ज़माने का छाता, मतलब पहले जब भी छाता नहीं था तभी लोग किसका यूज़ करते थे बारिश से बचने के लिए। जब बारिश होती थी तो मतलब बारिश से बचने के लिए हमको कुछ ना कुछ तो चाहिए ना, ऐसा थोड़ी ना कि बारिश में भीगते रहेंगे, कुछ ना कुछ तो चाहिए। तो किसका यूज़ करते थे? तो आपको याद होगा, पता होगा, जो प्लास्टिक की बोरी होती है उसका यूज़ किया जाता था पहले उस, और फिर वो जो घास फूस नहीं होते, घास फूस, उनका भी यूज़ किया जाता था बारिश से बचने के लिए, ठीक है। और अभी भी कई गांवों में, जैसे आपने वो वाली बोरी देखी होगी वाइट वाली, ठीक है, तो गांव में लोग क्या करते हैं ना, समझिए छाता नहीं है उनके पास, अभी उनको कहीं पे जाना है तो क्या करते हैं, वो जो बोरी होती है ना, अभी मेरे पास होता तो मैं आपको बना करके बता देती, ठीक है। तो वो जो बोरी होती है ना उसमें जैसे रेनकोट का कैसे कैप होता है वैसा ही उसको बना लिया जाता है, बोरी होती है ना वाइट वाली उसका, ठीक है। फिर उसको ओढ़ करके और जहाँ पे जाना रहता है वहाँ पे चले जाते हैं और बारिश से बच जाते हैं। मतलब इन्होंने छाते का भी यूज़ नहीं किया और ये बारिश से भी बच गए, ठीक है, भीगने से वो बच गए। तो पहले तो लोग इन इन सभी चीज़ों का यूज़ कर किया करते थे, लेकिन उसके बाद फिर ये छतरी आ गई, अम्ब्रेला आ गए, है ना। Then cloth umbrellas came into use nowadays. अभी इस टाइम पे क्या है, the raincoat, school bags and the book covers you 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 use can all be man all be made from plastic. देखो स्टूडेंट्स, अभी ये जो सारी चीज़ें हैं, पहले तो वो कपड़े से बना हुआ अम्ब्रेला आया, राइट, है ना।
अभी हम लोग किसका यूज़ करते हैं? तो रेनकोट्स का यूज़ करते हैं। फिर जो बैग्स आपके होते हैं वाटर प्रूफ बैग्स होते हैं, स्कूल बैग्स, है ना, स्कूल बैग्स में भी प्लास्टिक का यूज़ किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे बुक के जो कवर्स होते हैं, यानी कि जो हम लोग बुक के ऊपर चढ़ाते हैं ना कवर, वो तो ये सभी प्लास्टिक के ही बने होते हैं जिनका यूज़ हम लोग अभी इस टाइम पे कर रहे हैं। तो सोचिए कितना डिफरेंस आ गया है ना। पहले हमने अम्ब्रेला, पहले तो हम अम्ब्रेला ही नहीं यूज़ कर रहे थे, वैसे ही घास फूस या फिर जो बोरी होती थी, ठीक है, वो, अम, जो बोरी होती थी उसका यूज़ कर लिया करते थे। लेकिन अभी हम लोग प्लास्टिक से बने हुए और रेनकोट्स और स्कूल बैग्स, इन सारी चीज़ों का यूज़ हम लोग करते हैं बारिश से बचने के लिए, राइट। ओके, अभी यहाँ पे कुछ डेलिकेट आर्टिकल्स की बात की जा रही है। डेलिकेट आर्टिकल्स मतलब क्या, जैसे आ, कुछ नाजुक चीज़ें, जैसे कि अगर मैं टीवी की बात करूँ, समझिए आपको टीवी खरीदना है तो आपने टीवी वाले को ऑर्डर दे दिया हमारे घर पे पहुंचा दीजिए, तो क्या टीवी वो ऐसे ही हाथ में लेकर के आ जाएंगे? हाथ में तो नहीं लेकर के आएंगे, ऑब्वियसली बात है, हर चीज़ एक डिब्बे में पैक होता है। तो क्या वो गत्ता जिसमें वो लोग पैक करेंगे वो बस ऐसा ही रहेगा? नहीं, देखो अंदर उसके क्या लगाया जाता है, आपने देखा होगा कभी आपने टीवी या फिर फ्रिज वगैरह ये सारी चीज़ें अगर खरीदी होंगी ना, तो आपने देखा होगा कि वो लोग क्या करते हैं, थर्माकोल लगाते हैं, उसके चारों तरफ एकदम सेफ्टी से उसको रखते हैं और फिर उसके ऊपर से वो कुक्का लगाया जाता है ताकि उसको कुछ भी नुकसान ना हो, है ना। आपने देखा होगा, आपको पता होगा। तो delicate articles, perishable fruits etcetera require packing. तो ये जो सारे आर्टिकल्स होते हैं इनको स्पेशल पैकिंग चाहिए होती है ना, बिना पैकिंग के अगर आप इनको लेकर के गए तो इनमें कुछ भी, कुछ भी टूट फूट सकता है, फिर आप क्या करोगे, आपका कितना सारा नुकसान होगा, है ना। टू पैक टीवी सेट्स, अभी देखो टीवी सेट्स को पैक करने के लिए, रेफ्रिजरेटर्स को पैक करने के लिए हम लोग थर्माकोल का यूज़ करते हैं और बड़े-बड़े जो खोखे होते हैं, कार्टन्स होते हैं, उनका हम लोग यूज़ करते हैं। These substances are water proof और वाटर रेसिस्टेंस, और ये जो सब्सटेंसेस होते हैं ये कैसे होते हैं, वाटर प्रूफ होते हैं, लाइट वेट होते हैं, वजन में भी हल्के होते हैं। थर्माकोल कितना हल्का होता है, आपने देखा होगा, गत्ता भी कितना हल्का होता है। एंड इजी टू ट्रांसपोर्ट, और सबसे बड़ी बात क्या होता है, होती है कि आप इसको बहुत ही आसानी से, अ, ले जा सकते हो कहीं पे भी, ठीक है। That is why they are being used increasingly, और इसी की वजह से इनका यूज़ हम लोग बड़े पैमाने पे कर रहे हैं, है ना। बहुत सारे लोग इनका यूज़ करते हैं, अ, क्योंकि अभी आज के ज़माने में अगर आपके घर पे कोई भी सामान आता है, डेलिकेट आर्टिकल्स आते हैं, तो वो थर्माकोल उसमें लगा ही होता है, है ना, वो पूरा चारों तरफ से कवर रहेगा, उसके बाद ही वो आपको आपके घर तक पहुंचाया जाता है, ताकि रास्ते में अगर समझिए कुछ गाड़ी में लाते टाइम पे वो गिर उर गया तो भी उसको कुछ भी नुकसान नहीं होता है। ओके, अभी यहाँ पे हम किसकी बात करेंगे तो examples of man made substances. यहाँ पे हम मैन मेड सब्सटेंसेस के कुछ एग्जांपल्स देखेंगे स्टूडेंट्स। तो देखिए एरिया ऑफ यूज दिया गया है, फिर natural substances and man made substances यहाँ पे दिया गया है। तो एरिया ऑफ यूज में सबसे पहला यहाँ पे क्या है, कंस्ट्रक्शन। तो नेचुरल सब्सटेंसेस, अ, जिनका यूज कंस्ट्रक्शन वर्क में किया जाता है, तो कौन-कौन से किया जाता था। अभी तो इन सारी चीज़ों का यूज़ किया ही नहीं जाता क्योंकि मिट्टी के घर तो बना ही नहीं जाते ना, अब तो पक्का बनता है, तो फिर इन सारी चीज़ों का यूज़ किया जाता था। हम ऐसा बोलेंगे, अभी तो कहीं पे भी नहीं किया जाता, हमको देखने को भी नहीं मिलता है। तो बम्बू का यूज़ किया जाता है, बम्बू यानी बांस, आपको पता है ना बांस जो होता है वो बड़े काम की चीज़ है ये तो। इसको गांव में ना क्या किया जाता है, कुछ भी ऐसे टिकाना होता है ना तो बांस का यूज़ किया जाता है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो बम्बू का यूज़ करते थे। उसके बाद स्टोन यानी कि पत्थर, सॉइल मिट्टी, फिर वुड कोकोनट फ्रॉन्ड्स यानी जो कोकोनट के जो पत्ते होते हैं उनका यूज़ किया जाता था, और लाइम यानी कि चूना। समझ में आया। अभी के टाइम पे ये जो मैनमेड सब्सटेंसेस हैं इनका यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल ब्रिक यानी कि ईंट, ईंट का यूज़ किया जाता है ना कंस्ट्रक्शन में, दीवार किसकी बनाई जाती है, ईंट की बनाई जाती है। फिर हो गया सीमेंट, उसके बाद कंक्रीट हो गया, फिर गैल्वनाइज्ड सीट, ये शीट्स होते हैं, ठीक है, मोटे मोटे भी होते हैं, पतले पतले भी होते हैं। उसके बाद क्ले टाइल्स, मिट्टी के जो, अ, टाइल्स होते हैं वो क्ले टाइल्स होते हैं ना, अ, जो आपके घरों में लगाए जाते हैं। फिर प्लास्टिक एस्बेस्टस शीट्स, ये भी ना, अ, शीट्स ही होते हैं जिनको आप पतरा बोल सकते हो, ठीक है। तो ये सभी हो गया मैनमेड सब्सटेंसेस। उसके बाद हम किसकी बात करेंगे तो राइटिंग मटेरियल। अभी राइटिंग मटेरियल में नेचुरल सब्सटेंसेस जिनका यूज़ किया जाता था तो ट्री बार्क यानी कि जो पेड़ होते हैं उनकी छालों का यूज़ किया जाता था, उनकी पत्तियों का यूज़ किया जाता था, है ना। लीव्स, भूर्जपत्र, पेन्स मेड फ्रॉम रीड्स, और जो रीड्स होते थे उनसे पेन्स बनाए जाते थे। फिर धूलपत्य, फिर stone slate, stone walls in caves, गुफाओं में जो, अ, वॉल्स रहते थे, दीवारें रहती थी उनका, soil and colours made from plants, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पहले यूज़ की, यूज़ की जाती थी। ये सभी क्या है, नेचुरल सब्सटेंसेस है। बट अभी के टाइम पे जो मैनमेड सब्सटेंसेस है उनका यूज़ किया जाता है। For example pens, pencils made from plastic and metal, paper, notebooks etcetera, right. तो ये सभी इसके ही बने होते हैं ना, प्लास्टिक के ही बने होते हैं ना, तो इनका यूज़ ये लोग, अ, अभी के टाइम पे किया जाता है। पेंसिल तो लकड़ी का बना होता है, राइट। फिर यहाँ पे थ्रेड की बात करेंगे तो थ्रेड पहले मतलब नेचुरल सब्सटेंसेस में क्या-क्या आ जाएगा थ्रेड बनाने के लिए, अ, तो कॉटन और सिल्क और वूल, ठीक है, कॉटन, सिल्क और वूल। अभी मैनमेड सब्सटेंसेस में क्या आ जाएगा तो नाइलॉन और रेयॉन, और भी कई सारे हैं जो अभी हम लोग नीचे देखेंगे, टेरिन, टेरिलीन और एक और है, ठीक है।
तो इसको भी आप एकदम अच्छे से ध्यान में रखिएगा, भूलिएगा बिल्कुल भी नहीं। ओके स्टूडेंट्स, अभी हम लोग किसकी बात करेंगे बच्चों, तो ग्लास की। ग्लास मतलब आपको पता है ना, कांच है ना, आपने पढ़ा होगा कि कांच कैसे बनता है, आपने देखा होगा, कैसा देखा नहीं होगा, पढ़ा होगा, है ना, क्योंकि हम कांच की फैक्ट्री में तो देखने नहीं जा रहे कि कांच कैसे बनाया जा रहा है, है ना। तो आपने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा, अ, कब पढ़ा होगा मैं बताती हूँ, फोर्थ स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा होगा। वैसे आप लोगों को याद होगा कि नहीं, लेकिन मुझे याद है फोर्थ स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा होगा कि कांच कैसे बनता है, राइट। अगर नहीं भी पढ़ा होगा तो जाने दो, यहाँ पे मैं बता रही हूँ। देखो जो ग्लास होता है वो किसका बनता है, तो बालू और सैंड और एक कैल्शियम कार्बोनेट होता है, ठीक है। तो उनके मिक्सचर से ये, अ, जो आपका ग्लास होता है ना वो बना हुआ होता है। तो अभी उससे हमने ग्लास तो बना लिया, लेकिन फिर आप उसी ग्लास से सैंड और कैल्शियम कार्बोनेट बना सकते हो? यस, नहीं, कभी नहीं, ये ऑब्टेन हो ही नहीं सकता है ना। यहाँ पे वही दिया गया है। देखो अभी हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं ना, ई इरिवर्सिबल चेंजेस। ये इरिवर्सिबल चेंजेस होते क्या है, तो ये जो हमने एग्जांपल देखा ना कि हमने ग्लास तो बना लिया बड़ी आसानी से, लेकिन ग्लास से हम लोग फिर से बालू और जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो हम दोबारा से ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया, इरिवर्सिबल चेंजेस, चेंज हो गया ना, इरिवर्सिबल यानी फिर से वो रिवर्स नहीं हो सकता है कि नहीं। एक बार हमने जो सब्सटेंस बना लिया तो बना लिया, अभी कांच से बोलो फिर से बालू बनाओ और कैल्शियम कार्बोनेट बनाओ तो दिस इज नॉट पॉसिबल, है ना। फिर आगे क्या दिया है, देखो जैसे आपने, अ, ऑब्जर्व किया होगा, क्या ऑब्जर्व किया होगा कि आपके घर में जो मिर्ची होती है, चिली, तो वो जो हरी मिर्ची होती है उसको हम ज़्यादा दिनों तक रखते हैं तो वो लाल हो जाता है, राइट। वैसे ही टमाटर, हरी टमाटर आप रखते हो तो वो लाल हो जाता है। लेकिन ये तो हमने देखा होगा, हम अपने, अ, रसोई घर में देखते हैं ऐसा होता है। अगर फ्रिज में रखते हो तो नहीं होता है, बट अगर ऐसे बाहर रखा ना तो वो लाल हो ही जाता है, ठीक है। मिर्ची, मिर्ची को ज़्यादा दिन तक रखा तो वो लाल तो होना ही है। तो अभी वो लाल तो हो गया, लेकिन लाल से फिर वो हरा हो पाएगा, ये आपने कभी देखा है? नहीं देखा है। देखा है क्या लाल से हरा, लाल टमाटर से हरा टमाटर? नहीं देखा है ना। तो बस यहाँ पे वही दिया गया है। फिर उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट हम किसकी बात करने वाले हैं, वाइल मेकिंग मैनमेड सब्सटेंसेस। सुनिए यहाँ पे इरिवर्स, इरिवर्सिबल चेंजेस की बात कर रहे हैं। जब मैनमेड सब्सटेंसेस बनाते हैं, the properties of the constituents undergo a change, यानी जो प्रॉपर्टीज होती है, कोई भी, अ, सब्सटेंस है तो जो उसकी प्रॉपर्टी होती है उसमें चेंजेस किए जाते हैं ना। और ये चेंजेस कैसे होते हैं, केमिकल रिएक्शन की वजह से होते हैं, राइट। इसमें कुछ तो केमिकल रिएक्शन होता है और फिर जाके ये चेंजेस होते हैं। और this changes in the properties are permanent है, मतलब ये जो सारे चेंजेस होते हैं ना इन, इन सब्सटेंसेस में, तो ये क्या होते हैं, permanent in nature. It means हम इसको दोबारा से ये पहले जिस कंडीशन में था उस कंडीशन में इसको कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। समझ आ रहा है आप लोगों को?
That is the original constituent substances cannot be obtained again from the new substance. Okay, नए सब्सटेंस जो हमने बनाया ना उससे हम दोबारा से वही सब्सटेंस ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं। सच चेंजेस, तो ये जो चेंजेस हो गए इनको हम क्या कहते हैं, इरिवर्सिबल चेंजेस कहते हैं। आई होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा, समझ आया क्या इरिवर्सिबल चेंजेस मतलब क्या होता है। ओके, अभी नेक्स्ट हम लोग प्रोडक्शन ऑफ सब्सटेंसेस यानी जो सब्सटेंसेस होते हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं इनकी बात हम लोग करने वाले हैं। लेकिन अभी ये जो हमारा आज का वीडियो है ये बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ा पढ़ो लेकिन अच्छे से पढ़ो, ठीक है। तो जितना मैंने पढ़ाया है आप उतना प्लीज़ रिवाइज़ करो, क्योंकि जब आप रिवाइज़ करोगे तभी आपको एक एक कंसेप्ट दिमाग में बैठता जाएगा, है ना। या तो रिवाइज़ करो या फिर इसी वीडियो को पीछे करके एक बार फिर से देख लो, ठीक है, आपकी मर्जी, आप रिवाइज़ भी कर सकते हो और इस वीडियो को फिर से देख भी सकते हो। ओके, तो इस वीडियो में हम बस इतना ही करने वाले हैं। अभी जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें हम लोग आगे के पार्ट्स देखेंगे, प्रोडक्शन ऑफ सब्सटेंसेस, इसमें रबर कैसे प्रोड्यूस होता है, वल्कनाइजेशन ऑफ रबर क्या होता है, and then, uh, we will study manufacturing paper, okay, कि ये जो पेपर है ये कैसे बनता है, एंड, uh, ये जो सभी सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं, थ्रेड्स, ये कैसे बनाए जाते हैं। ओके, तो ये सब हम लोग कब देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जिसका लिंक आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा, तो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ओके, तो चलो स्टूडेंट्स अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और मैं आप लोग को एक और बात बताना चाहूँगी कि बच्चों देखो, आप लोग ना, अ, क्या कर सकते हो, जो मेरा Telegram Channel है आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। क्यों ज्वाइन करना है, क्योंकि ये जो सारे नोट्स होते हैं ना इन चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर, उनके पीडीएफ्स मैं उस Telegram Channel में अपलोड करती रहती हूँ। तो अगर आप चे-, Telegram Channel से ज्वाइन रहोगे तो आपको कोई भी अपडेट रहेगा तो वो मिल सकता है, और जो पीडीएफ्स रहते हैं वो आपको इजीली मिल जाएंगे, आप डाउनलोड करके उनसे, अ, क्वेश्चन आंसर को लिख सकते हो। और मुझे आप लोगों को एक और बात बतानी थी, क्या बतानी थी कि मैंने, अ, जो मैथ है आपका सिक्स स्टैंडर्ड का, वो सारे प्रैक्टिस सेट्स मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं, क्योंकि अभी भी कई बच्चों के कमेंट्स आते हैं टीचर ये वाला प्रैक्टिस सेट कहाँ पे है, कहाँ पे है। तो आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, आपको प्लेलिस्ट में जाना है, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको सारे प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएंगे, कुछ भी मैंने नहीं छोड़ा है, हर एक प्रैक्टिस सेट को करवा के दिया आप लोगों को। तो प्लीज़ आप जा कर के एक बार प्लेलिस्ट में चेक किया करो, या फिर आप यूट्यूब पे सर्च करो ना सिंपली, समझिए प्रैक्टिस सेट 22 चाहिए तो क्या लिखोगे, practice set 22 by Sk Class, आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.